Hello, good morning everyone, my name is SHUBHAM JAGDISH। और तुम सब क्या कर रहे हो भाई? आज तो है आपका पेपर ना economics का 2 बजे। चलो भाई स्पेसिमन भी तो डिस्कस करना है, बोला था ना पेपर से पहले स्पेसिमन तो बताऊंगा ही। चलो शुरू करते हैं स्पेसिमेन डिस्कस करना। उसके पहले एक बात बता देता हूं, अगर तुमने अभी तक ऑब्सेशन ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो किस चीज का वेट कर रहे हो? ऑब्सेशन ऐप जाओ, प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो। वहां पर फ्री स्टडी मटेरियल के सेक्शन में जाओ, तुमको सब आंसर वांसर सारी चीजें मिल जाएंगी। और अगर आपका आईओएस यूजर है तो माई इंस्टीट्यूट ऐप डाउनलोड करो और J W J X V code है, जाओ, वेट क्या रहे हो? चलो भाई आगे बढ़ते हैं और आज शुरू करने जा रहे हैं आपकी क्लास और वन बाय वन सारे क्वेश्चंस का सोल्यूशन देने वाले हैं। वहां तक आप कैसे पहुंचे ये भी हम देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं बेटा। क्वेश्चन क्या बोल रहा है? पहला, firm A sells flour to firm B. तो एक फर्म ए हो गया, एक फर्म, एक सेकंड, एक फर्म ए हो गया, एक फर्म बी हो गया एंड एक फर्म सी हो गया। ठीक है ना भाई? क्या बोल रहे हैं जरा इसके बारे में देखें। Firm A sells flour to firm B, तो फर्म ए की सेल्स कितनी हो गई? 100 रुपीस की। Firm B sells biscuits to wholesaler C for 160, इसके लिए सेल कितनी की हो गई? 160 की। लेकिन इसका इंटरमीडिएट कंजम्पशन कितने का हो गया? फर्म बी ने सामान खरीदा था ना, कितने का? 100 रुपए का, तो वैल्यू एडेड कितना आया? 60। आगे बात बढ़ते हैं, आते हैं सी के ऊपर। सी ने किसको बेचा? कस्टमर को बेचा, तो सी के लिए सेल्स कितना हो गया? 200। और सी ने खरीदा कितने का था? इंटरमीडिएट कंजम्पशन कितना हो गया? 160, तो वैल्यू एडिशन कितना आया? 40। तो ए ने वैल्यू एडिशन किया 100 रुपीस का, बी ने वैल्यू एडिशन किया 60 रुपीस का और सी ने वैल्यू एडिशन किया 40 रुपीस का। टोटल कितना आ जाएगा? 100 प्लस 60 प्लस 40 <coughs> कितना आया? 200 रुपीस। सो हमें निकालना क्या था? Hence the gross value added will be, gross value added क्या होता है? तीनों का वैल्यू एडिशन तुमने ऐड कर दिया, आंसर आ गया 200। ये बिल्कुल सही जवाब है। और अगर किसी बच्चे को ये नहीं याद है कि वैल्यू एडेड कैसे निकालते थे, तो होता था फॉर्मूला वैल्यू ऑफ आउटपुट, जिसको हम लोग सेल्स बोलते थे, माइनस इंटरमीडिएट कंजम्पशन, मतलब वो सामान बनाने में जो भी खर्चा हुआ था, मैंने नेशनल इनकम की क्लास में बताया भी है आपको। खैर आगे बढ़ते हैं बेटा और अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है मेरे भाई कि medium of exchange and measure of value, ये कौन से फंक्शन थे भाई? ये तो प्राइमरी फंक्शन थे। Medium of exchange, measure of value, ये तो प्राइमरी फंक्शन था, कल ही हम लोगों ने पढ़ा है इसको, है कि नहीं भैया, मनी एंड बैंकिंग की क्लास में। आगे बढ़ते हैं, दो क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। चलो भैया अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है मेरे भाई, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, एग्रीगेट सप्लाई क्या होता है? मैंने बताया था एग्रीगेट सप्लाई को इनकम बोलते हैं, मतलब consumption plus saving. C plus S इसका सही जवाब है, सी प्लस एस इसका सही जवाब है। सी प्लस आई क्या होता था? एग्रीगेट डिमांड। ठीक है ना भाई, गड़बड़ मत कर देना पेपर में जाने के बाद। ठीक है, सॉर्टेड, चिल। आगे बढ़ूं, अगले क्वेश्चन पर आ जाएं। ट्रांसफर अर्निंग्स क्या होती हैं? तुमको बताया था ट्रांसफर अर्निंग, ट्रांसफर पेमेंट सब यूनिलेटरल ट्रांसफर्स होते थे, यूनिलेटरल, यूनिलेटरल ट्रांजैक्शन होते थे, मतलब एक तरफा ट्रांजैक्शन। आओ जरा देखते हैं। Transfer of income from one person to another, नहीं भैया। Income received by selling goods, no. Unilateral payments received from non related to any production. तो ये यूनिलेटरल पेमेंट वाला आंसर बिल्कुल ठीक है, because transfer earning आपका यूनिलेटरल होता है, याद रखना, एक तरह का सिनोनिम है बेटा ये। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद क्या हो रहा है, उसके बाद हो रहा है अगला question, question number five. I hope सबको दिख रहा है, जी हां सबको दिख रहा है। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर फाइव बोल रहा है a consumer spending on purchase of goods regardless of the income in possession. बिना इनकम को सोचे अगर कोई कस्टमर कुछ भी खर्च कर रहा है तो उसको बोलते हैं ऑटोनॉमस। ऑटोनॉमस कंजम्पशन बताया था एडी वाली क्लास में, जब इनकम जीरो होगी वहां पर जो कंजम्पशन होगा उसको हम क्या बोलेंगे? उसको बोलते हैं हम लोग ऑटोनॉमस कंजम्पशन। और इसी सेविंग को क्या बोलेंगे? Autonomous saving. समझ में आ रही है बात? सॉर्टेड लग रहा है ना, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है भाई? बढ़े आगे, सिक्स क्वेश्चन पर आ जाऊं। चलो भैया सिक्स क्वेश्चन पर आते हैं। सिक्स सेवेंथ एट्थ फटाफट से करके दिखाएंगे आपको, सो that सारी चीजें आपको क्लियर हो जाएं दो मिनट के अंदर। सिक्स क्वेश्चन क्या कह रहा है? Dash is the creation of new currency. जब भी नई करेंसी छापने की बात होती है तो उसके लिए एक टर्म है डेफिसिट फाइनेंसिंग। गवर्नमेंट बजट के चैप्टर में दे रखा है डेफिसिट फाइनेंसिंग, जिसकी केवल मीनिंग सिलेबस में थी। क्या बोला? That dash is the creation of new currency to fill the gap between government revenue, government expenditure. मतलब गवर्नमेंट अपने डेफिसिट को, गवर्नमेंट अपने कमी को पूरा करने के लिए जब नई नोटें छापने लगेगा तो उसको बोलते हैं डेफिसिट फाइनेंसिंग। याद रखना इसका आंसर बहुत सही जगह पर गलत दे रखा है, सो मेक श्योर तुम डेफिसिट फाइनेंसिंग लेकर आओ। ऑलराइट, आगे बढ़ते हैं। जीएनपीएफसी और जीएन निकालना है तुमको, किससे निकालना है? जीएनपी एमपी से। ये तो कन्वर्जन का क्वेश्चन आ गया। जीएनपी एमपी से क्या निकालना है? जीएनपीएफसी, ग्रॉस नेट प्रोडक्ट से, मार्केट प्राइस से फैक्टर कॉस्ट माइनस एनआईटी। तो यहां पर आंसर क्या हो जाएगा? Minus NIT. NIT को ब्रैकेट में जरूर लिख देना नेट इनडायरेक्ट टैक्स।
और ये निकालते कैसे हैं? इनडायरेक्ट टैक्स माइनस सब्सिडीज। आप ये पूरा लिख कर आइएगा, हो सकता है पेपर में कुछ गड़बड़ ना हो जाए, एग्जामिनर ने सोचा होगा इनडायरेक्ट टैक्स आंसर हो सकता है, सब्सिडीज लिख सकते हैं, तो तुमको क्लियरली लिख के आना पड़ेगा एनआईटी होता है और एनआईटी निकालते कैसे हैं, इनडायरेक्ट टैक्स माइनस सब्सिडीज। ठीक है बच्चा पार्टी, आगे बढ़ जाऊँ। अगला क्वेश्चन क्या है? Give one difference between direct tax and indirect tax. ये तो बड़ा ही आसान क्वेश्चन है। डायरेक्ट टैक्स का बर्डन हम किसी और के ऊपर शिफ्ट नहीं कर सकते, वेयर इनडायरेक्ट टैक्स का बर्डन शिफ्ट किया जा सकता है। ऑल राइट, सो और डायरेक्ट टैक्स इंपोज किए जाते हैं इनकम पर, प्रॉफिट्स पर, और indirect tax goods and services के ऊपर। Example income tax, example GST, sorted, आसान। अगले बढ़ते हैं सेक्शन बी पर आते हैं, और सेक्शन बी पर ये टू थ्री फोर क्वेश्चन जरा देखो। जो क्वेश्चन मैं ऑलरेडी सॉल्व कर चुका हूँ मैं उसको दोबारा सॉल्व नहीं करूँगा, बस तुमको हिंट दे दूँगा किस वीडियो में बताया था। सो भाई differentiate between CRR and SLR, ये हम लोगों ने डिस्कस किया है बैंकिंग के चैप्टर में। सीआरआर क्या होता था? कैश रिजर्व रेशियो, जो हर कमर्शियल बैंक कहाँ रखती थी? सेंट्रल बैंक के पास। एसएलआर क्या होता था? स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो, जो हर कमर्शियल बैंक अपने बैंक के अंदर ही रखती थी in the form of liquid cash and so on. तो सीआरआर और एसएलआर का तुमको डिफरेंस समझ में आ रहा होगा, I hope ये चीज क्लियर होगी, ठीक है ना। हालाँकि इसको डिटेल में मैंने पढ़ाया हुआ है बैंकिंग के चैप्टर में, तुरंत जाओ और देख लो। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद क्या है? Briefly explain two reasons for the adverse BOP. मैंने बोला था ये क्वेश्चन आपको मिलेगा ही मिलेगा। दो रीजन क्या होते हैं मैंने बताए हैं चार वैसे आपको। सबसे पहला फॉल इन फॉरेन डिमांड, हमारे गुड्स की डिमांड विदेश की कंट्रीज में नहीं हो रही है। और दूसरा इन्फ्लेशनरी प्रेशर, हमारे कंट्री में इन्फ्लेशन ज्यादा है जिसकी वजह से हमारी कंट्री के अंदर गुड्स महँगे बनते हैं, इसलिए महँगे सेल करते हैं, इसलिए हमारा जो दूसरी कंट्री में सामान बन रहा है वो सस्ता बन रहा है। चाइना में बना हुआ सामान सस्ता है, इंडिया में बना हुआ सामान महँगा है, इसलिए इंडिया के लोग चाइना से इंपोर्ट कर रहे हैं। ठीक है, सॉर्टेड, बात समझ में आ गई यहां तक, चिल है, क्लियर। आगे बढ़े, उसके बाद क्या बोल रहा है? टू सेक्टर मॉडल का डायग्राम बना के दिखाओ, इंक्लूडिंग फाइनेंशियल सेक्टर, मतलब सेविंग और इन्वेस्टमेंट भी दिखाना पड़ेगा। मैं बना के दिखा चुका हूँ, दोबारा डिस्कस करने की जरूरत नहीं है। कब सीखा था हम लोगों ने? जब नेशनल इनकम की क्लास कर रहे थे ईद के दिन सुबह, जाके देख लो। ठीक है भाई, केवल डायग्राम बनाना है तो आपको एक्सप्लेन नहीं करना होगा। ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं आया है अभी तक जो मैंने नहीं पढ़ाया हो, और जो नहीं पढ़ाया है या जो नया टाइप का क्वेश्चन है वो मैंने सॉल्व करके दिखा भी दिया है आपको। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन क्या बोल रहा है? एपीसी निकालो, तो जब भी निकालना फॉर्मूला जरूर लिख देना, C upon Y MPC delta C by delta Y. C upon Y ninety upon hundred, ninety upon hundred is zero point nine, एक सौ आठ अपॉन एक सौ बीस, ये तो तुम्हें सॉल्व करना पड़ेगा, इवन मुझे भी सॉल्व करना पड़ेगा। कितना आएगा? One zero eight अपॉन 120, 108 अपॉन 120, तो ये किससे कटेगा? ये कटेगा आठ एक नौ, तीन से कट जाएगा, थ्री थ्री नाइन, वन वन एट, थ्री सिक्स एटीन, थ्री फोर्टी, फोर टेन, फोर से काटेंगे टेन, फोर नाइन जा, तो ये भी आ रहा है पॉइंट नाइन। तो दोनों आंसर पॉइंट नाइन आ रहे हैं, तो कुछ गड़बड़ी की बात नहीं होगी। अब एमपीसी निकालने के लिए तुमको चाहिए होगा डेल्टा सी और डेल्टा वाई। पहली यूनिट पर डेल्टा सी नहीं निकाल सकते हो, अगले पे कितना आ जाएगा 90 और 108 में डिफरेंस आ गया है तुम्हारा 18 का, और डेल्टा वाई कितना आ जाएगा डिफरेंस 20 का, 18 अपॉन 20, 18 अपॉन 20, तो 210 टू 9 आंसर आ गया 0.9, और पहले वाले पे तुम लगाओगे डैश। ये न्यूमेरिकल भी मैंने तुमको करना सिखा दिया था, तो चिल है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, सिंपल सॉर्टेड न्यूमेरिकल आ गया। आगे बढ़ते हैं, differentiate between cash credit and outright loans. याद करो हम ये पढ़ रहे थे फंक्शन में कमर्शियल बैंक के, तब मैंने तुमको बताया था ये क्वेश्चन मिल जाएगा। कैश क्रेडिट क्या होता है? सीसी लिमिट में आपको एक सेपरेट अकाउंट खोला जाता है और एक सर्टेन अमाउंट डिपॉजिट कर दिया जाता है, लेकिन इंटरेस्ट किस पर चार्ज होगा? जितना अमाउंट अब बिजनेसमैन विड्रॉ करेगा। और आउटराइट लोन्स में क्या होता है? लमसम में पैसा ट्रांसफर कर दिया जाता है और पूरे अमाउंट पर इंटरेस्ट चार्ज हो रहा होता है। ये मैंने तुमको बताया था। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। How is devaluation of currency different from depreciation? भाई देखो डीवैल्यूएशन और डेप्रीसिएशन में, अ, इसके ऊपर तुमको दो डिफरेंस देने हैं। सुनो भाई, डीवैल्यूएशन जो और डेप्रीसिएशन में बेसिक सा डिफरेंस ये है कि डीवैल्यूएशन होता है फिक्स्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम के अंदर और डेप्रीसिएशन होता है फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट सिस्टम के अंदर। ये भी बताया था। डीवैल्यूएशन के पीछे जिम्मेदार कौन होता है? गवर्नमेंट। और डेप्रीसिएशन के पीछे जिम्मेदार होती है, अ, forces of demand and supply. Sorted, दो डिफरेंस तुम लिखकर चले आओगे। आगे बढ़ते हैं मेरे भाई, सातवें क्वेश्चन पर आते हैं। सातवां क्वेश्चन क्या कह रहा है? ये सेंट्रल बैंक का तुमको फंक्शन दे रखे हैं दो। क्लियरिंग हाउस फंक्शन का मतलब क्या होता है? हर कमर्शियल बैंक का अकाउंट होता है सेंट्रल बैंक में, तो एक कमर्शियल बैंक का चेक दूसरा कमर्शियल बैंक का चेक आपस में क्लियर कर सकता है आरबीआई डायरेक्टली, ठीक है ना, उसको बोलते हैं क्लियरिंग हाउस फंक्शन। हाउएवर इसको एक बार किताब से रीड कर लीजिएगा। लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट क्या होता है? मैंने बताया था यस बैंक को बचाने के लिए आरबीआई सामने आया। अगर कोई बैंक बैंक्रप्सी के कगार पर आ रहा होता है तो वहाँ पर RBI came into picture and उस बैंक को बैंकरप्ट होने से बचा लेती है, उसको बोलते हैं लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट। इसको भी रीड कर लीजिएगा और पेपर में अपने शब्दों में लिखकर आएँगे तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। बढ़ते हैं आगे बेटा और अगले क्वेश्चन पर आ रहे हैं। अब शुरू हो रहे हैं चार मार्क्स के क्वेश्चन। चार मार्क्स का क्वेश्चन कैसे करेंगे आइए देखते हैं।
What is meant by equilibrium income, how it is determined by saving and investment approach. याद करो मैं तुमसे बोल रहा था या तो एडी एंड एएस अप्रोच आएगा या एस एंड आई अप्रोच आएगा। तो देखो यहां पर एस एंड आई अप्रोच तुमसे पूछ लिया है, तो भाई तुम्हें सबसे पहले बताना पड़ेगा, अ, इक्विलिब्रियम इनकम होता क्या है, और उसके बाद तुमको पूरा डायग्राम के साथ एक्सप्लेन करके आना पड़ेगा। मैंने ये तुमको पूरा बता रखा है। इक्विलिब्रियम इनकम क्या होती है? At that income where saving is equals to investment, simple. और उसका डायग्राम के साथ एक्सप्लेनेशन मैंने बताया हुआ था, एग्जैक्टली वही आप लिखकर आएंगे। आगे बढ़ते हैं, फिर पूछ लिया है discuss the mechanism of investment multiplier, ये भी मैंने तुमको पूरा सॉल्व कर रखा है। साथ में ऑब्सेशन के ऐप पे इसके दोनों आंसर भी दे रखे हैं आपको। <coughs> जाइए और फटाफट से आंसर देख लीजिए। बाकी मैंने पूरा इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर का मैकेनिज्म बताया, साथ में टेबल बताई थी और आंसर लिखना भी बताया था, ठीक है ना बेटा। आगे बढ़ते हैं। How is the rate of exchange determined in the flexible exchange rate system, ये तो कल ही रात को पढ़े हो तुम। क्या कह रहे थे, एक्सचेंज रेट सिस्टम कैसे डिटरमाइन किया जाता है? भाई ये वाला क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन, एक सेकेंड, मैंने कल भी बताया था और छोटी सी बात तुमको रिवाइज भी करा दे रहा हूं। डिमांड और सप्लाई जहां पर कट करते हैं वहां पर एक्सचेंज रेट डिटरमाइन किया जाता है। मैंने कल बताया था, कल के अंदर मैंने इसका डीपली आपको सॉल्यूशन भी बताया है, साथ में ऑब्सेशन के ऐप के ऊपर इसका सॉल्यूशन का आंसर भी दिया है कि लिख कर क्या आना है। हाउएवर ये क्वेश्चन भी मैं आपको समझा चुका हूं। आगे बढ़ते हैं। Explain the steps involved in calculating national income by income method. किसी ने नहीं देखा तो मैंने बताया था कि भैया इनकम मेथड के स्टेप्स पढ़ लो, एक्सपेंडिचर मेथड के स्टेप्स पढ़ लो और प्रोडक्ट मेथड के स्टेप्स पढ़ लो, साथ में लिखवाए भी थे। अब तुमको एक्सप्लेन करने हैं सारे स्टेप्स, 4 नंबर हैं और करीबन इसके 4 स्टेप्स भी तुमको एक्सप्लेन करके आने होंगे। मैंने पूरा बताया था फॉर्मूला लिखना और हर एक स्टेप में क्या-क्या चीज आप कैलकुलेट करते हैं ये आपको बताना पड़ेगा, ठीक है बेटा, ठीक है। सबसे पहले first step is to identify and classify, likewise जो मैंने बताया था ना आपको, तो मैं अब, अब बोरिंग नहीं बना रहा हूं, जो बता चुका हूं उसको दोबारा बताने का समय नहीं है ना, बकवास करेंगे वो चीज। Explain the following methods of debt redemption. भाई देखो तुमसे पूछ लिया है कि इन दोनों मेथड से डेट रिडेम्पशन कैसे होगा। सबसे पहला क्या है, डेट कन्वर्जन, मतलब एक डेट को, एक लोन को दूसरे लोन में कन्वर्ट कर देना, एक लोन को दूसरे लोन में कन्वर्ट कर देना क्या है बेटा, डेट कन्वर्जन है, ठीक है ना बेटा। और साथ में, और साथ में क्या है भाई अगला, सिंकिंग फंड। सिंकिंग फंड क्या है? सिंकिंग फंड में क्या होता है, गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट क्या करती है बच्चा, गवर्नमेंट एक सेपरेट फंड बनाती है, गवर्नमेंट एक सेपरेट फंड बनाती है, गवर्नमेंट एक सेपरेट फंड बनाती है। जस्ट अ सेकंड बेटा, एक फोन कॉल आ रहा था उसको डिस्कनेक्ट कर रहा हूं। हां भैया क्या बोल रहा हूं, सिंकिंग फंड में क्या हो रहा है, सिंकिंग फंड में क्या हो रहा है, एक गवर्नमेंट एक सेपरेट फंड बनाती है और उस फंड में कुछ, कुछ क्या करती है, fixed amount of money, fixed amount of money government एक सेपरेट फंड बनाती है जिसमें वो fixed amount of money transfer करती है, which is known as sinking fund, और इस फंड का पैसा वो लोन चुकाने में करती है। क्या बताया मैंने तुमको, अंग्रेजी में रीड करके बता दे रहा हूं इसका डायग्राम, इसका आंसर क्या है। इसका आंसर ये है बेटा, in this method the government establishes a separate fund known as sinking fund. A fixed amount of money is credited by the government to this fund every year. By the time the debts, the debt matures and there is enough amount in the fund to pay off loan, uh, along with the interest and thereupon. इसका मतलब क्या है? सिंकिंग फंड मैंने आपको डिटेल में भी बताया हुआ है, लेकिन फिर से सुन लो भाई, क्या हुआ, क्या हुआ, क्या हुआ, क्या हुआ, आइए समझते हैं। एक फोन कॉल आ गया था, थोड़ा डिस्टर्बेंस हो गई उस चक्कर में। सिंकिंग फंड में तो क्या है भैया, गवर्नमेंट ने लोन लिया, गवर्नमेंट ने लिया लोन, अब लोन को चुकाने के लिए एक फंड बना दिया जिसका नाम रख दिया सिंकिंग फंड। इसमें गवर्नमेंट क्या की, हर साल पैसा ट्रांसफर करती चली गई, तब तक पैसा ट्रांसफर किया जब तक कि इस अकाउंट में, सिंकिंग फंड के अकाउंट में उतना पैसा ना हो जाए ताकि लिया हुआ लोन वो वापस कर सके। उस प्रोसेस को बोलते हैं सिंकिंग फंड। ठीक है, हमने लोन लिया 10 लाख रुपए का मान लो, उस पर इंटरेस्ट मिला के हो गया वो 12 लाख रुपए, तो इस फंड में 12 लाख रुपए वो ईयर ऑन ईयर डिपॉजिट करती जाएगी और जब पूरा पैसा लोन वापसी के लिए हो जाएगा तो उसको रिफंड कर दिया जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 12 पर आ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 12 जो कि लास्ट क्वेश्चन है, आइए देखते हैं क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 12 क्या कह रहा है, read the given extract carefully, read the given extract carefully and answer the following question. Mr. X wanted to buy an expensive motorcycle for his son, but he did not have sufficient money to buy it. He approached a public sector commercial bank for the loan. भैया पूरा पैसा नहीं थे तो लोन के पास चले गए, लोन लेने के चले गए। The bank asked Mr. X to deposit 20% cash. इसको क्या बोलते हैं? Down payment, cash down payment. मैंने बताया था ये आपको परसों की क्लास में। कैश डाउन पेमेंट मतलब 20% कैश डाउन पेमेंट हो गया, आ, आ, 20% cash of the loan amount and rest 80% loan amount was given by the bank. मतलब अगर let's say 1 lakh रुपए की बाइक थी तो 20,000 रुपए उसको तुरंत देने थे, बाकी 80,000 रुपए का लोन हो रहा था। 20,000 रुपए उसको तुरंत देने थे और 80,000 रुपए का लोन उसको तुरंत देना था, ठीक है नहीं? तो अब क्या क्वेश्चन पूछ रहा है, ब्रीफली एक्सप्लेन कमर्शियल बैंक। तो कमर्शियल बैंक का तुमको मीनिंग बतानी है, अ बैंक which accepts और you know advances loans. What is the regulation of consumer credit and selective credit control. ये कहां पढ़ा था तुमने? ये क्वेश्चन तो आएगा ही आएगा। ये तुम जब बैंक, हम लोग ना मॉनेटरी पॉलिसीज पढ़ रहे थे वहां पर सेलेक्टिव क्रेडिट कंट्रोल पढ़ा था हम लोगों ने क्वालिटेटिव में, ठीक है ना। वहाँ पर क्या बता रहे थे कि ड्यूरिंग इन्फ्लेशन जो ये सेलेक्टिव क्रेडिट कंट्रोल है, कैश डाउन पेमेंट को बढ़ा दिया जाता है, लोन अमाउंट को कम कर दिया जाता था, और ड्यूरिंग डिफ्लेशन कैश डाउन को कम एंड लोन अमाउंट को बढ़ा दिया जाता है। ये मैंने आपको एक्सप्लेन करके बताया भी हुआ है। Name the bank which controls all the commercial bank and financial institution of the country. तो तुम्हारा इसका आंसर हो जाएगा सेंट्रल बैंक, और इसका दूसरा नाम भी लिखकर आ जाना रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। पूरा लिखना reserve bank of India, RBI लिख के मत चले आना, पूरा लिखकर आओगे तभी नंबर मिलेंगे। तो भाई जल्दी से तुमने ये वीडियो देख लिया सुबह सुबह जल्दी अर्ली मॉर्निंग में, और अब तुमको बचा हुआ पोर्शन रिवाइज करना है और पेपर देने जाना है। And all the best for your paper. अब तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, और हम लोग बहुत जल्दी मिलने वाले हैं अकाउंटेंसी की क्लास में, जो कि शुरू हो रही है नाइन्थ ऑफ मे से। Stay tuned to the channel, love you all and wish you all the best.